हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल यूसफुल टिपस और ट्रिक्स वार होम में दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक और मीशो हॉल्ड वीडियो जिसमें बहुत ही कमाल के और उतने ही रैंडम आइटम्स में आपके लिए लेक्या आई हूँ I hope कि हमारे बाकी की वीडियो की तरह आज का ये वीडियो भी आपके लिए उतना ही यूसफुल होगा तो चलिए बिना देर के आज के इस अमीशो हॉल वीडियो को शुरू करते है तो चलिए आज के इस वीडियो की पहली बॉक्स को खोल कर देख लेते हैं कि इसमें क्या है बहुत ही बड़िया पैकेजिंग के साथ ये प्रोड़क मुझे रिसीव हुआ है ये प्रोड़क में काफी दिनों से सर्च कर रही थी और दिखने में भी बहुती रॉयल लुक देने वाला ये प्रोड़क है फाइनली काफी सर्च करने के बाद मुझे ये मिला है और ये है एक गोल्डन कलर का मसाला बॉक्स या फिर आप जिसे मसाला दानी भी कह सकते हो डेली खाना बनाते वक जो भी मसाले हमें चाहिए होते है या फिर खड़ा मसाला वगरा रखना है तो इसकी लिए ये मसाला बॉक्स या फिर मसाला दानी बहुत ही काम आने वाली है सबसे बड़ा बात है इसका लुक लुक वाइज काफी रॉयल लुक ये मसाला दानी देती है जिसमें आपको मिलते हैं साथ कंटेनर्स और एक स्पून और अगर इसके कंटेनर्स याने की इसके बोल की बात करें तो वो भी बहुती बढ़िया कॉलिटी की है बिल्कुल भी ये लाइट वेट नहीं है काफी हेवी है साथ बोल के साथ साथ एक बहुती बढ़िया और हेवी स्पून भी आपको इसके साथ मिल जाता है तो इस बोक्स को आप सिर्फ किचन में मसाला रखने के लिए नहीं आपके डानी टेबल पर जो ड्राइफ फूट्स वगरा होते हैं चोटे मुटे स्नैक शॉकलेट्स वगरा आपको रखने हो तो इस बोक्स का यूज आप जरूर करें इसे रखते ही आपके डानी टेबल का लुक और भी एनांस होने वाला है जो भी आपके घर में आएगा आपको जरूर पूछेगा कि ये मसाला वाला बोक्स आपने कहा से खरिदा है तो उनको भी आप जरूर कर आप इस प्रोडर्ट की और भी जानकारी चेक कर सकते हो चली हमारी इस नेक्स बॉक्स को भी खोल कर देख लेते हैं तो यह एक स्टेने स्टील का और गनाइजर जिसमें आप स्पून फोर्क या फिर उडन स्पैचुला वगरा प्रॉपर और गनाइज करके रख सकते हो यह जो स्टेने स्टील का और गनाइजर है बहुती बड़िया है सबसे बड़िया बात आप इसे आसादी से क्लीन भी कर सकते हो इसमें अगर पाणी वगरा रह जाए तो यह पानी भी आसानी से ड्रेंउ कर लेता है और इसी की वजे से यह काफी पून भी हो जाता है तो लिंक मैंने आपको इसी वीडियो की description box में दे दी है चलिए पहले दोनों ही product मुझे तो personally बहुत ही बढ़िया लगे अब इस next box को भी हम open करके देख लेते हैं इसकी भी काफी बढ़िया packing मुझे दिखाई दे रही है और इसे कोल कर हम देख लेते हैं तो यह है ceramic के salt and paper shaker बहु यह shaker मुझे receive हुए है इसकी bottom में आपको यह lid दिया गया है इसे remove करते ही आप इसमें salt, paper वगरा डाल सकते हो काफी hut के shape और बढ़िया quality की यह shaker आपको मिलते हैं just 140 rupees में मीशो पर वैसे तो local market में अगर कुछ खरीदने जाए तो ऐसे different shape के कोई भी organizer हो या फिर ऐसे shaker वगरा हूँ हमें नहीं मिलते, common shape के ही मिलते है और अगर आप आपके घर के लिए कुछ हटके purchase करना चाहते हो तो कुछ इस तरह के से cactus shape के आप शेकर जरू ट्राय कर सकते हो चली हमारी next box में क्या है वो भी check कर लेते हैं तो ये है एक stainless steel का cutting board जिसे आप chopping board भी कह सकते हो आजकल काफी trending में है ये stainless steel के बने हुए chopping board आजकल काफी trend चल रहा है in chopping board का और क्यों नहों क्योंकि नॉर्मल हमारे kitchen में होते है wooden के या फिर plastic की chopping board जो काफी maintain रखने पड़ते हैं लेकिन ये जो stainless steel का chopping board है बहुत ही बढ़िया है बहुत ही handy है और maintenance भी इसका काफी कम होता है तो मुझे ये मिला है जस 275 रुपीज में मीशों से ते मैंने इससे तुरंट purchase भी कर लिया है हमारे kitchen के लिए आपको ये stainless steel का chopping board कैसा लगा कमेंट करकर जरूर बताए चलिए बिल्कुल इसी तरह के से हमारे next box में क्या है देख लेते हैं अब तक तो हमारे product काफी बढ़िया मुझे लगे काफी useful लगे आपको इसमें से कौन सा product अब तक अच्छा लगा हमें कमेंट करकर जरूर बताए देखिए हमारे next box को खोलने के बाद हमें ये मिला है stainless steel plus glass से बना हुआ ये salt and paper shaker बहुत ही बढ़िया salt and paper रखने के लिए ये shakers है आप देख सकते हैं bottom में इसका काच है और उसके बीच में आपको stainless steel का part दिखाई देगा और इसे रखने के लिए भी बहुत ही बढ़िया एक stand भी आपको मिल जाता है जिसे आसानी से आप आपके dining table पर आपके kitchen में रख सकते हो look wise ये बहुत ही बढ़िया है और अगर इसके price की बात करें तो ये आपको मीशो पर मिलता है just 190 रुपीज में चली हमारे next box में क्या है वो भी open करके देख लेते हैं तो ये है एक बहुत ही useful बहुत ही कमाल की motivational fitness sports water bottle जो आपको मिलती है straw के साथ जो आपको पानी पीने के लिए ज़रूर motivate करने वाली है क्योंकि इसके उपर आपको motivational words भी दिखाई देंगे जो आपको time wise आपको motivate करती है पानी पीने के लिए अगर आप office जाते हो जिम वगरा जाते हो school going हो तो आपकी ल बहुत ही बढ़िया है अगर आप cycling मगरा करते हो तो यह cup holder friendly भी है और यह बहुत ही useful water water आपको मीशो पर मिल रही है just 230 रूपीज है ना बहुत ही useful यह bottle अगर आपको और भी इसकी detail चेक करनी है तो इसकी purchase link मैंने इसी वीडियो की description box में दे दी है उस link पर जाकर आप इसकी सा last वाले product को देख लेते हैं जो मेरा सबसे फेवरेट है जी हाँ इस पूरे haul video में मुझे यह जो stainless steel की basket है बहुत ही पसंद आई थी और sorry इसका जो unboxing का clip है वो मैं shoot करना भूल गई थी camera on करना भूल गई थी इसलिए directly unboxing के बाद ही आपको यह basket दिखाई दे रही है जी हाँ आप आपकी requirement है बिल्कुल उसी तरीके से इस basket का यूज आप कर सकते हो आपके vegetables हो गए fruits वगरा रखने के लिए आपके kitchen में आपके fridge में या फिर आपके dining table पर रखने के लिए यह basket बहुत ही कमाल की चीज़ है आप देख सकते हो video में काफी तरीके से मैं इसे fold करती जा रही हूँ जैसे जैसे यह shape बनलता जाएगा वैसे विसे आप requirement की तरह इसका use कर सकते हो और सबसे last में जब यह flat हो जाती है तो as a hot pot stand भी आप इसका use कर सकते हो और यह बहुत ही कमाल की multi-purpose tennis steel की basket आपको मीशो पर मिल रही है just 230 रुपीज तो बिल्कुल भी सोचेगा मत इसे तुरंत order क कीजिएगा यह बहुत ही कमाल की चीज है बहुत ही useful है so friends I hope कि आज का यह मीशो हॉल वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा तो इसमें से कौन सा product आपके लिए नया और useful रहा हमें comment करकर जरूर बताए यह वीडियो अगर आपके लिए useful रहा हो मेरे यह मैनत अगर आ बिल्कुल ना भूलिए